तो चलिए दोस्तों, आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और आज के वीडियो में जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि हम लोग bwapp vulnerable web application की नई कैटेगरी शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है security misconfiguration. और security misconfiguration के अंदर आज सबसे पहले हम आर्बिटरी फाइल एक्सेस वाली जो vulnerability है उसे प्रैक्टिकली सीखेंगे कि कैसे उसे फाइंड करते हैं और कैसे एक्सप्लॉइट करते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे अपनी काली लिनक्स जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे ओपन कर लिया है, रन कर रही है मेरी काली लिनक्स। और यहाँ पे मैंने ये जो अपना bwapp virtual B box जो वर्चुअल मशीन स्टार्ट करके रखा है उसका I P twenty nine dot ninety three यहाँ पे मैंने एक्सेस किया हुआ है अपने काली लिनक्स मशीन में। तो चलिए हमारी bwapp vulnerable web application open है, तो चलिए इसे सबसे पहले लॉगिन करते हैं बी और बग से। तो ये देखिए यहाँ पे हम पोर्टल पेज पे आ गए हैं। तो चलिए आज की हम vulnerability सिलेक्ट करते हैं जो कि है security misconfiguration के अंदर एक्सेस, आर्बिट्ररी फाइल एक्सेस, और हैक पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही हम हैक पे क्लिक किया, हम यहाँ पे आ गए आर्बिट्ररी फाइल एक्सेस नाम के पेज के ऊपर और सांबा सांबा करके जो सर्विस रन होती है किसी भी सर्वर के ऊपर उसके बारे में ये vulnerability है हमारी। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, the Samba server is configured insecurely, it allows an attacker to read the read और राइट, यानी कि ये जो सांबा सर्वर है वो मिसकॉन्फिगर किया हुआ है, मतलब प्रॉपरली कॉन्फ़िगर नहीं किया हुआ है और इसकी वजह से ये अटैकर को कोई भी फाइल को राइट और रीड करने की परमिशन दे रहा है आर्बिट्ररी फाइल्स को। तो इसे हमें सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करना है, एक्सप्लॉइट करना है। तो कैसे करेंगे वो देखेंगे आज। यहाँ पे हिंट हमें दी गई है डिफेसमेंट इज पॉसिबल, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि ये सांबा सर्विसेज रन कर रही है या नहीं और कौन सी कौन से पोर्ट के ऊपर रन कर रही है वो सर्च करते हैं। तो उसके लिए हमें एनमैप की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि सबसे पहले हम इंफॉर्मेशन गैदरिंग करते हैं, तो एनमैप से हम सबसे पहले इस सर्वर की इंफॉर्मेशन गैदरिंग करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम एनमैप का कमांड मार लेते हैं, nmap space hyphen S capital V, और उसके बाद space hyphen S capital C, और उसके बाद हम अपना यहाँ पे मान लीजिए जो हमारा टारगेट आईपी है one ninety two one sixty eight twenty nine dot ninety three दे देते हैं। तो देखते हैं कौन कौन से पोर्ट हमें ओपन मिल रहे हैं मिल रहे हैं और देखते हैं कौन कौन से पोर्ट के ऊपर हमें सांबा सर्विस रन मिल रही है, ठीक है। तो चलिए किया ये मैंने, तो एनमैप स्टार्ट हो चुका है, देखते हैं कौन कौन सा रिजल्ट आता है। तब तक इस वीडियो में हमें मेटास्प्लॉइट की भी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एम एस एफ सिक्स आपको मतलब एम एस एफ कंसोल मैंने स्टार्ट करके रखा है, यानी कि मेटास्प्लॉइट को मैंने स्टार्ट करके रखा है, क्योंकि हमें मेटास्प्लॉइट से एग्जीक्यूशन करना है इस vulnerability का। इस vulnerability को हमें मेटास्प्लॉइट में जो एक्सप्लॉइट दिए गए हैं उनकी मदद से एक्सप्लॉइट करना है। तो इसके लिए हम मेटास्प्लॉइट का यूज़ करेंगे इस वीडियो में। तो ये मेटास्प्लॉइट भी मैंने चालू करके रखा है। जब तक एनमैप का रिजल्ट आता है उनका वेट, उसका वेट कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या हम क्या कर पाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो रिजल्ट है एनमैप का वो आ चुका है। थोड़ा हम ऊपर स्क्रॉल कर लेते हैं और देखते हैं कौन-कौन से पोर्ट ओपन है, कौन सी सर्विसेज रन कर रही है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो सबसे पहले आ गए हैं, ये देखिए Nmap report for this twenty one open है, एफ टी पी 22 ओपन है, एस एस एच उस, उस पे ओपन एस एस एच रन कर रहा है डेबियन में, ठीक है। 25 ओपन है, 80 ओपन है, 139 ओपन है और 139 के ऊपर ये देखिए यहाँ पे सांबा S M D B three point X से भी फोर पॉइंट एक्स के बीच में हमारी सांबा सर्विस रन कर रही है 139 पोर्ट नंबर के ऊपर, ठीक है। 443 भी ओपन है, यहाँ पे 445 भी ओपन है। 445 में देखिए फिर से सांबा सर्विस एक और रन कर रही है 3.0.28a, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सांबा सर्वर रन कर रहा है, तो हमें मतलब कि यहाँ से पता चल चुका है कि ये जो आ, सर्वर है वो आ, सांबा सर्वर एग्जीक्यूट हो रहा है। तो हमें एक्सप्लॉइट करना है, फाइंड करना है कि ये एक्सप्लॉइट होता है या नहीं। ये देखिए यहाँ पे होस्ट स्क्रिप्ट रिजल्ट यहाँ पे दिया गया है, उसमें क्या दिया गया है देखते हैं। Samba OS discovery, OS is Unix, यहाँ पे देखिए हमें ओएस भी मिल चुकी है, यूनिक्स ओएस है। तो इससे हम इंफॉर्मेशन गैदरिंग से हम ये पता कर सकते हैं कि कौन सी ओएस चल रही है। तो उस ओएस के हिसाब से हम जब एक्सप्लॉइट सिलेक्ट करने जाएंगे मेटास्प्लॉइट के अंदर, तब हम प्रॉपर जो एक्सप्लॉइट है वो सिलेक्ट कर पाएंगे और हमारे एक्सप्लॉइट को प्रॉपरली एग्जीक्यूट कर पाएंगे, रन कर पाएंगे, और ताकि हम जो वल्नरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट करने का ट्राई कर रहे हैं वो प्रॉपरली हम एक्सप्लॉइट कर सकें और उस सर्वर का एक्सेस हम ले सकें, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ओएस यूनिक्स पता चल गया है, ठीक है। कंप्यूटर नेम है B box, net BIOS computer name, domain name, ये सारी चीज़ें हमें टाइम फ्रेम भी मिल रही है। Samba security mode, account use is blank आ रहा है, authentication level is user, authentication level ही है, और चैलेंज रिस्पॉन्स सपोर्टेड, ठीक है। सांबा टू टाइम प्रोटोकॉल यहाँ पे दिया गया है, प्रोटोकॉल नेगोशिएशन फेल, ठीक है। तो ये सारी बहुत सारी चीज़ें हमें यहाँ पे मिल रही है एनमैप से, और हमें पता चल रहा है कि सांबा सर्वर यहाँ पे रन हो रहा है। तो चलिए सांबा सर्वर रन हो रहा है तो हम मेटास्प्लॉइट से इसका एक्सप्लॉइट ढूंढते हैं और उसके बाद उसे एक्सप्लॉइट करने का ट्राई करते हैं इस सर्वर को कि एक्चुअली में ये जो हमारा सर्वर है वो एक्सप्लॉइट होता है या नहीं। तो सबसे पहले सांबा से रिलेटेड हमारे पास जो भी चीज़ें हैं, एक्सप्लॉइट है या फिर कुछ कुछ भी है मेटास्प्लॉइट के अंदर सांबा से रिलेटेड, उसे सर्च करने के लिए हम यहाँ पे मेटास्प्लॉइट में कमांड लगाए लगाएंगे सर्च स्पेस सांबा, क्योंकि हमें सांबा से रिलेटेड सब चीज़ें ढूंढनी है तो हम सांबा सर्च करेंगे और एंटर करेंगे। तो ये देखिए हमारे सामने रिजल्ट आ चुका है जिसमें कि सांबा से रिलेटेड कुछ भी हमें एक्सप्लॉइट्स या ऑक्सिलरी, ये देखिए पहली कुछ छः पाँच छः ऑक्सिलरीज मिल रही है हमें, फिर उसके बाद सारे एक्सप्लॉइट्स मिल रहे हैं। यहाँ पे आ, उसकी डिस्क्लोजर डेट दी गई है हमें कि कब कब ये एक्सप्लॉइट्स डिस्क्लोज हुए हैं, यानी कि कब इसे बनाए गए हैं, इनकी रैंक क्या है, नॉर्मल है, ग्रेट है, गुड है, एक्सीलेंट है। तो इस तरीके से रैंकिंग भी दी गई है हमें, चेक भी किए चेक भी दिए गए हैं कि ये प्रॉपरली चेक है या नहीं है, टेस्ट किए गए हैं या नहीं किए गए हैं। तो इसके ऊपर से अब इस इतने सारे 25 ऑप्शन है, 25-26 ऑप्शन है हमारे पास। तो इन 25-26 ऑप्शंस में से हमें कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट करना है ताकि हम जो हमारा सर्वर है उसे एक्सप्लॉइट कर पाए, ठीक है। तो यहाँ पे हम कैसे सिलेक्ट करेंगे, तो ये देखिए यहाँ पे हमें ओएस दी गई है, ठीक है। ये एडमिन है, एसएमबी ये हमें नहीं चाहिए, डॉस पे नहीं चाहिए, स्कैनर नहीं चाहिए हमें, ठीक है। ये देखिए लिनक्स ओएस पे, लिनक्स पे भी नहीं चाहिए। जैसे कि हमने एनमैप में देखा था कि हमारी ओएस यहाँ पे हमें मिल रही है यूनिक्स, ये देखिए ओएस यूनिक्स सांबा मिल रही है, तो हम यूनिक्स से रिलेटेड कुछ जो एक्सप्लॉइट होंगे वो ढूंढेंगे, ठीक है। तो ये देखिए हमें यहाँ पे एक्सप्लॉइट मिल रहे हैं, एक्सप्लॉइट यूनिक्स एचटीटीपी, लेकिन यहाँ पे इसमें सांबा में कुछ नहीं है, ठीक है। उसके बाद यूनिक्स मिस्क और डी एक्स सी एस सी सी, ठीक है। तो इसको हम देखेंगे कि क्या यहाँ पे मिल रहा है हमें, इसका डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे कि disk C C daemon command execution, ठीक है। तो हमें एक्चुअली कमांड एग्जीक्यूशन की ही ज़रूरत है। तो यहाँ पे हम ये वाला जो एक्सप्लॉइट है यूनिक्स के अंदर, यूनिक्स के अंदर हमें टोटल तीन एक्सप्लॉइट मिल रहे हैं, ठीक है। लेकिन हमें ये देखिए वेब ऐप के लिए कुछ नहीं चाहिए, सिट्रिक्स एक्सएक्स गेटवे वाला हमें नहीं चाहिए, क्वेस्ट केक सी सिस्टम मैनेजमेंट वाला भी हमें नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमारे पास क्वेस्ट से रिलेटेड कुछ नहीं है। हमें यहाँ पे चाहिए डिस्ट सी सी एग्जीक्यूशन, जो ई एक्स सी सी वाला जो हमारा एक्सप्लॉइट है उसे यूज़ करना है, ठीक है। तो इस एक्सप्लॉइट को यूज़ करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसे कॉपी कर लेंगे। कॉपी किया और यहाँ पे हमें यूज़ करने के लिए इसे कमांड देना है यूज़ स्पेस, और जो हमने एक्सप्लॉइट कॉपी किया था इसे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये देखिए हमने पेस्ट कर दिया, अब करते हैं एंटर। तो एंटर होते ही ये देखिए यहाँ पे हम इस एक्सप्लॉइट के अंदर आ चुके हैं। अब हमें यहाँ पे सबसे पहले करना है शो ऑप्शंस, क्योंकि इस एक्सप्लॉइट के अंदर कुछ ऑप्शंस हमें सेट करने पड़ेंगे ताकि हम उस सर्वर के ऊपर प्रॉपर इस कमांड को एग्जीक्यूट कर पाएँ और उसका रिवर्स शेल ले पाएँ, ठीक है। तो शो ऑप्शंस करेंगे और एंटर करेंगे, ठीक है, ओके, ऑप्शन नहीं ऑप्शंस लिखना है। तो ये देखिए हमारे पास दो ऑप्शन, इस एक्सप्लॉइट के अंदर दो ऑप्शन आ रहे हैं। फर्स्ट आ रहा है आर होस्ट और सेकंड आ रहा है आर पोर्ट। आर पोर्ट यहाँ पे पहले से सेट है लेकिन आर होस्ट सेट नहीं है, तो हमें हमारा टारगेट सेट करना है। तो टारगेट के लिए हमें आर होस्ट सेट करना है, उसके लिए हम यहाँ पे कमांड लगाएंगे एस ई टी यानी कि सेट, और उसके बाद हमें आर होस्ट सेट करना है। तो आर होस्ट सेट करेंगे। आर होस्ट मतलब जो टारगेट होस्ट हमें जिस पे अटैक करना है, ठीक है। यहाँ पे हमारा टारगेट होस्ट है one ninety two one sixty eight dot twenty nine dot ninety three, वो हमारा टारगेट होस्ट है, जो भी हमारा टारगेट सर्वर है। अगर आप रियल टाइम पे bug bounty कर रहे हैं तो जो भी आपको टारगेट सर्वर का आईपी एड्रेस मिला है उस टारगेट सर्वर का आप आईपी एड्रेस यहाँ पे आर होस्ट के तौर पर सेट करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब एंटर करते हैं और ये देखिए यहाँ पे हमारा आर होस्ट सेट हो चुका है। एक बार इसे कंफर्म कर लेते हैं, फिर से शो ऑप्शंस करके, शो ऑप्शंस, और ये देखिए यहाँ पे हमारा आर होस्ट सेट हो चुका है, ठीक है। तो अब सारी चीजें हो चुकी हैं, हमारा आर होस्ट और आर पोर्ट दोनों भी सेट है। अब हमें सिर्फ इस एक्सप्लॉइट को एग्जीक्यूट करना है और या फिर रन करना है। इसके लिए हम एक्सप्लॉइट कमांड लगा सकते हैं या फिर रन कमांड भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक्सप्लॉइट कमांड लगाऊंगा और एंटर करूंगा, फिर देखते हैं हमें रिवर्स शेल सेशन मिलता है या नहीं मिलता है हमारे टारगेट सर्वर का। तो ये मैंने एक्सप्लॉइट करके एंटर कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, उसकी वजह से यहाँ पे हमारा ये जो एक्सप्लॉइट है वो प्रॉपर रन नहीं हो रहा है और हमें सेशन जो है वो नहीं मिल रहा है। तो मैं आपको एक सजेशन दूंगा, आप ट्राई कीजिए अपने आप से खुद से यही एक्सप्लॉइट अपने जो बी वेब web application है उसके ऊपर एग्जीक्यूट करने का और रन कीजिए, देखिए आपको सेशन मिलता है कि नहीं। और उसके बाद आप कनेक्ट करके मुझे बताइए कि आपका ये जो पेलोड है वो रन कर रहा है या नहीं, एक्सप्लॉइट है वो एग्जीक्यूट हो रहा है या नहीं, आपको सेशन मिल रहा है या नहीं। आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं चाहता हूं कि आप भी खुद से ट्राई करें इस एक्सप्लॉइट को एग्जीक्यूट करने का और सक्सेसफुली खुद से सीखे और खुद से करें, ये मैं चाहूँगा। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, अगर नहीं होता है तो भी मुझे बताइए और अगर हो रहा है तो भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों I hope कि मैंने आपको ये जो आज सिखाया कि आप कैसे आर्बिट्रेरी फाइल एग्जीक्यूशन एक्सप्लॉइट कर सकते हैं वो आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में security misconfiguration की वल्ने, एक और नई vulnerability को प्रैक्टिकली परफॉर्म करने के साथ। तो तब तक के लिए टेक केयर।
चलिए दोस्तों, आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं bwapp vulnerable web application की एक और नई जो कैटेगरी है, जो कि है security misconfiguration, उसके एक और नई vulnerability के बारे में जिसका नाम है कॉर्स, यानी कि क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग के बारे में। उसके बारे में हम सीखेंगे कि क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग क्या होता है और कैसे होता है, कैसे वर्क करता है ये vulnerability. और तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग की डेफिनेशन क्या है वो जान लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसे लिख के रखा है डेफिनेशन। यहाँ पे ये देखिए, क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग यानी कि कॉर्स vulnerability, उसका डेफिनेशन ये है कि cross origin resource sharing is a browser mechanism which enable controlled access to to the resources located outside the given domain. तो दोस्तों, इसका मतलब यहाँ पे ये होता है कि आपके ब्राउजर के अंदर एक ऐसा मैकेनिज्म होता है जो कि आपने जो डोमेन दिया है, ठीक है, जो भी वेबसाइट का डोमेन नेम दिया है, उस वेबसाइट के डोमेन में जो भी जो रिसोर्सेज हैं वो एक्सेस करने के लिए एक कंट्रोल्ड मैनर में अपने आपके ब्राउजर को एक्सेस करने का एक, मान लीजिए एक्सेस करने के लिए एक परमिशन देता है, उसे कह सकते हैं क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग। यानी कि जो रिसोर्सेस आपके ब्राउजर को एक्सेस करने हैं, जो आपने डोमेन दिया हुआ है, उसे एक्सेस करने के लिए जो परमिशन देता है उसे कहते हैं क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग। यानी कि जो भी अलग अलग डोमेन पे रिसोर्सेस पड़े हैं उनको शेयर करने का, उनको एक्सेस करने का जो आपके ब्राउजर के अंदर मैकेनिज्म है, एक कंट्रोल्ड मैनर में एक्सेस करने का जो मैकेनिज्म है उसे कहते हैं क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं आपको जैसे इमेज से, एक इमेज से समझाता हूँ कि ये एक्चुअली पूरा वर्क कैसे करता है, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ये क्या है क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग और कैसे वर्क करता है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं वो उस इमेज से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये इमेज ओपन करके रखी है। अब इस इमेज के अंदर आपको कुछ चीज़ें दिख रही होगी। देखिए, जैसे कि ये यहाँ पे आपका ब्राउज़र है, ठीक है। ये यहाँ पे जो एक्चुअल वेब सर्वर है जिसे आप एक्सेस करने का ट्राई कर रहे हैं वो है, और यहाँ पे दो और ऑल्टरनेट सर्वर हैं जहाँ पे कुछ अलग-अलग सर्विसेज चल रही है, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि मान लीजिए मैं इसे कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। अब यहाँ पे देखिए आपका ब्राउजर है वो इस example.com को पहले एक्सेस करने का ट्राई कर रहा है, ठीक है। तो जैसे ही example.com को एक्सेस करने का ट्राई कर रहा है आपका ब्राउजर, तो यहाँ पे आपको रिस्पॉन्स में मिल रहा है H T M L, J S S, JS, CSS, यानी कि आपको एक बेसिक सा वेब पेज मिल रहा है। अब वेब पेज तो आपको मिल गया आपके ब्राउजर के ऊपर। अब मान लीजिए कुछ और सर्विसेज जो कि रन हो रही है, ठीक है, इस वेबसाइट के ऊपर, उस सर्विसेज को यानी कि उस सर्विस के जो, जो भी रिसोर्सेज है उनको एक्सेस करने के लिए इस सर्वर को क्या करना पड़ेगा, दूसरे सर्वर पे जाके उसकी सर्विसेज को एक्सेस करना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए कैप्चा की सर्विस यूज कर रहे हैं या फिर और कोई सर्विस जैसी यूज कर रहे हैं, तो उस पे जाने के लिए, उस सर्विस को एक्सेस करने के लिए मान लीजिए गूगल का कैप्चा सर्विस यूज कर रहे हैं तो गूगल के सर्वर पे आ, इस ब्राउजर को रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मान लीजिए आपका ब्राउजर ये जो दूसरा सर्वर है, ठीक है, एग्जाम्पल बी जो सर्वर है, ठीक है, ये जो क्रॉस ओरिजिन यानी कि इसका रिसोर्स अगर आपके ब्राउजर को शेयर करना है, यूज करना है, तो क्या करेगा आपका ब्राउजर, आपका ब्राउजर ये XML HTTP request भेजेगा इस रिसोर्स बी सर्वर को, ठीक है, एग्जाम्पल बी सर्वर को, सॉरी। अब यहाँ पे क्योंकि ये जो एग्जाम्पल बी डॉट कॉम जो सर्वर है या फिर जो भी वेबसाइट है या जो सर्विस है वो क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग से अवेयर है और यहाँ पे उसे एग्जाम्पल ए डॉट कॉम में उसे अलाउ किया गया है। इसकी वजह से क्या होगा कि ये जो एग्जाम्पल बी है वो आपको सक्सेसफुल रिस्पॉन्स कर देगा और आपके वेब पेज के ऊपर ये रिस्पॉन्स आ जाएगा और जो सर्विसेज हैं एग्जाम्पल बी के ऊपर रन हो रही है उस सारी सर्विस को आप एक्सेस कर पाओगे आपके ब्राउजर के ऊपर, ठीक है। अब दूसरा सिनेरियो यहाँ पे क्या होगा, मान लीजिए रेड कलर में चलते हैं और दूसरा सिनेरियो समझते हैं कि मान लीजिए आपके सर्वर को वही सेम सर्विस यूज करनी है एग्जाम्पल सी सर्वर से, ठीक है। अब एग्जाम्पल सी सर्वर पे आपके ब्राउजर ने रिक्वेस्ट भेजी, तो अब यहाँ पे क्या होगा कि जो एग्जाम्पल सी सर्वर है वो क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग से यानी कि कॉर्स से अवेयर नहीं है, यहाँ पे कॉर्स जो है वो अलाउड नहीं है, यानी कि आपका जो एग्जाम्पल ए सर्वर है वो उस एग्जाम्पल सी सर्वर को अलाउ नहीं कर रहा है आपके वेब ब्राउजर के ऊपर एग्जीक्यूट होने के लिए। तो यहाँ पे क्या करेगा, जो भी ये एग्जाम्पल सी सर्वर जो है वो रिस्पॉन्स करेगा उसका रिस्पॉन्स आपके ब्राउजर तक आएगा ही नहीं और आप जो एग्जाम्पल सी सर्वर के ऊपर रिसोर्सेस रन हो रहे हैं, सर्विसेज रन हो रही है, उनको आप एक्सेस नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पे ये जो है कि जो पर्टिकुलर एग्जाम्पल बी सर्वर की, यहाँ पे मान लीजिए हम ले रहे हैं एग्जाम्पल बी सर्वर, तो एग्जाम्पल बी सर्वर की सर्विसेज हम कैसे यूज कर पा रहे हैं और एग्जाम्पल सी सर्वर की सर्विसेज हम क्यों नहीं यूज कर पा रहे हैं, वो कैसे डिसाइड होगा? तो वो डिसाइड करने के लिए यहाँ पे हमारे ब्राउजर में या फिर सर्वर के जो रिस्पॉन्स है, ठीक है, सर्वर पे से जो हमें रिस्पॉन्स आ रहा है ब्राउजर पे, उस सर्वर के रिस्पॉन्स के अंदर दो हेडर्स लगाए हुए होते हैं, सिक्योरिटी हेडर्स होते हैं, जिनका नाम है, यहाँ पे देखिए मैं दिखा हुआ है, इनका नाम है एक्सेस कंट्रोल अलाउ ओरिजिन और एक्सेस कंट्रोल अलाउ क्रेडेंशियल्स। ये दो सर्वर रिस्पॉन्स हेडर्स होते हैं। तो इन रिस्पॉन्स हेडर की मदद से आप डिफाइन कर सकते हैं कौन से सर्वर से आपको रिसोर्स, यानी कि कौन से सर्वर से आपको आ, कौन सी सर्विस यूज करवानी है या नहीं करवानी है, और कौन से सर्वर से कौन सी सर्विस यूज नहीं करवानी है। मान लीजिए आप यहाँ पे इस हेडर की वैल्यू स्टार रख देते हैं, ठीक है। तो स्टार का मतलब क्या हुआ कि कोई, कोई भी सर्वर से कोई भी सर्विस, कोई भी रिसोर्स जो है वो आप एग्जीक्यूट करवा सकते हैं, यूज कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे एग्जाम्पल ए के रिस्पॉन्स के अंदर आप एक्सेस कंट्रोल अलाउ ओरिजिन को स्टार करते हैं और एक्सेस कंट्रोल अलाउ क्रेडेंशियल को स्टार करते हैं। तो यहाँ पे आपका एग्जाम्पल ए सर्वर जो है वो सारे दूसरे सर्वर से, यानी कि यहाँ पे एग्जाम्पल बी से भी और एग्जाम्पल सी से भी जो भी रिसोर्सेज आपके ब्राउजर के ऊपर एक्सेस करने हैं वो कर सकते हैं, ये चीज अलाउ कर देगा। तो ये चीज अलाउ करेगा यानी कि कोई भी मेलिशियस सर्वर होगा, मान लीजिए यहाँ पे एग्जाम्पल सी सर्वर जो है वो मेलिशियस है, तो यहाँ पे क्या होगा कि मेलिशियस सर्वर से भी आपके ब्राउजर के ऊपर अगर रिस्पॉन्स एग्जीक्यूट हो रहा है या फिर सर्विस एग्जीक्यूट हो रही है तो आपका ब्राउजर वल्नरेबल हो जाएगा और आपके ब्राउजर के ऊपर अटैक हो सकता है, और जो भी अटैकर है वो बहुत सारी चीजें आपके ब्राउजर से चुरा सकता है, जैसे कि कुकी वगैरह समथिंग, ठीक है। और मान लीजिए एग्जाम्पल ए के रिस्पॉन्स के अंदर यहाँ पे सिर्फ लिखा हुआ आता है एग्जाम्पल बी डॉट कॉम, इतना ही अलाउ करते हैं, ठीक है। ये एक ही डोमेन अलाउ करते हैं, दूसरा जो सी वाला है उसे अलाउ नहीं करते हैं, और यहाँ पे भी एग्जाम्पल बी डॉट कॉम को ही अलाउ करते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, सिर्फ एग्जाम्पल बी से जो रिसोर्सेस एग्जीक्यूट करने हैं या फिर रिसोर्सेस यूज करने हैं उतने ही रिसोर्सेस आपके ब्राउजर के ऊपर यूज होंगे। मान लीजिए इतने ही एग्जाम्पल ए और एग्जाम्पल बी से जितने रिसोर्सेस यूज करने हैं उतने ही रिसोर्सेस आपके ब्राउजर पे रन होंगे, उतनी ही सर्विसेज आपके ब्राउजर पे रन होगी। बाकी की सर्विस आप एग्जीक्यूट नहीं करवा सकते, बाकी की सर्विस को आप या फिर बाकी के रिसोर्सेज को आप एक्सेस नहीं कर सकते। इस तरीके से आपका सर्वर, यानी कि मान लीजिए आपका जो भी मेन डोमेन सर्वर है वो दूसरे किसी सर्वर के जो रिसोर्सेस हैं उन्हें एक्सेस करवा सकता है या नहीं करवा सकता है। ये पर्टिकुलरली डिपेंड होता है जो भी मेन डोमेन का सर्वर जो है उस सर्वर का एडमिन जो है उसके ऊपर डिपेंड होता है कि उसे कौन से दूसरे सर्वर से रिस्पॉन्स लेना है या नहीं लेना है, ठीक है। मान लीजिए उसे एग्जाम्पल बी से ही रिस्पॉन्स लेना है तो वह यहाँ पे इस एक्सेस कंट्रोल अलाउ ओरिजिन को एग्जाम्पल बी से ही सेट करेगा। बाकी के जो सर्वर्स हैं या फिर बाकी के जो रिसोर्स सर्व बाकी के जो सर्वर्स हैं वहां से वो किसी भी रिसोर्स को एक्सेस नहीं करने देगा अपने मेन डोमेन के ऊपर, ठीक है। तो इस तरीके से access control allow origin work करता है। अब यहाँ पे आपको मान लीजिए इस वल्नरेबिलिटी को फाइंड करना है, कहीं पे आप रियल वर्ल्ड में bug bounty करने जा रहे हैं, वहां पे आपको इस वल्नरेबिलिटी को फाइंड करना है, तो आपको क्या आपको क्या करना है कि एज अ अटैकर आपको उस वेबसाइट की जो भी रिक्वेस्ट है उन्हें कैप्चर करनी है और वहां पे एक हेडर ऐड करना है, रिक्वेस्ट हेडर जिसका नाम है ओरिजिन। ओरिजिन नाम का आपको रिक्वेस्ट हेडर रिक्वेस्ट के अंदर ऐड करना है जो कि होस्ट के नीचे रहेगा, और वहां पे उस हेडर के अंदर कोई भी एक्स वाई जेड आपका जो सर्वर है एविल डॉट कॉम मान लीजिए आपका, आपने कुछ सर्वर बना के रखा है या फिर ऐसे ही कोई भी डोमेन डाल दीजिए, और ऐसे तरीके से एक हेडर आपको किसी भी रिक्वेस्ट के अंदर ऐड करना है और उस रिक्वेस्ट को आपको सर्वर के ऊपर सेंड करना है जो भी लेजिटिमेट सर्वर है। यानी कि मान लीजिए आप एक्स वाई जेड डॉट कॉम के ऊपर bug bounty कर रहे हैं, ठीक है, एक्स वाई जेड डॉट कॉम के ऊपर bug bounty कर रहे हैं, तो आपकी रिक्वेस्ट जब आप भेजोगे तो आपके होस्ट के अंदर एक्स वाई जेड डॉट कॉम रहेगा, इसके नीचे आप एक ओरिजिन नाम का हेडर ऐड करेंगे, वहां पे होगा एविल डॉट कॉम, और इस रिक्वेस्ट को अगर आप भेजते हैं, ठीक है, और उसके रिस्पॉन्स के अंदर यानी कि एक्स वाई जेड डॉट कॉम के सर्वर के रिस्पॉन्स के अंदर आपको एक्सेस कंट्रोल अलाउ ओरिजिन मिलता है या फिर एक्सेस कंट्रोल अलाउ क्रेडेंशियल्स, ये दोनों हेडर्स आपको रिस्पॉन्स हेडर में मिल रहे हैं। और वहां पे उसका वैल्यू मान लीजिए कोई भी पर्टिकुलर डोमेन की जगह अगर यहाँ पे स्टार स्टार मिल रहा है आपको, ठीक है, मान लीजिए कोई डोमेन नहीं दिया हुआ है उसकी जगह आपको यहाँ पे स्टार स्टार, यानी कि कोई भी डोमेन से आप कोई भी रिसोर्स एक्सेस कर सकते हैं। अगर ऐसे आपको अलाउ किया गया है तो ये एक वल्नरेबिलिटी है क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग करके, ठीक है। इस तरीके से आप cross origin resource sharing vulnerability find कर सकते हैं किसी भी वेबसाइट के ऊपर। मान लीजिए आप किसी भी वेबसाइट के ऊपर bug bounty कर रहे हैं, वहां पे आपने रिक्वेस्ट के अंदर ओरिजिन नाम का हेडर डाला और रिक्वेस्ट को भेजा सर्वर के ऊपर, सर्वर से रिस्पॉन्स आ रहा है जिसमें कि आपको ये दोनों जो हेडर्स हैं वो इस तरीके से मिल रहे हैं, सेम टू सेम यही कंडीशन में आपको मिल रहे हैं, तो यानी कि वो जो सर्वर है वो cross origin resource sharing vulnerability से वल्नरेबल है, क्योंकि वो आपको कोई भी दूसरे जो सर्वर्स है यानी कि कोई भी दूसरे सर्वर के ऊपर रिसोर्सेस है उन्हें एक्सेस करने की परमिशन देता है। वो ये भी नहीं चेक करता है कि वो लेजिटिमेट सर्वर से या रिसोर्स यूज़ कर रहा है या फिर आ, कोई मेलिशियस सर्वर से रिसोर्स यूज़ कर रहा है, ये कुछ भी चेक नहीं कर रहा है और वो आपको सिंपली एक्सेस करने के लिए दे रहा है, इसलिए वो क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग से जो सर्वर है वो वल्नरेबल है। तो इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हमें bwapp के अंदर एक एक्सरसाइज दी गई है जिसमें कि हमें यहाँ पे cross origin resource sharing vulnerability Ajax के अंदर फाइंड करनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये पेज ओपन करके रखा है क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग का। यहाँ पे हमें दिया गया है कि try to steal neo secret using Ajax request from the malicious site. ठीक है, तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, इस रिक्वेस्ट को, इस पेज की, यानी कि इस पेज की रिक्वेस्ट को आपको burp suite के अंदर कैप्चर करना है और वहाँ पे जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि वहाँ पे जाके रिक्वेस्ट के अंदर आपको जाके ये ओरिजिन नाम का जो रिक्वेस्ट हेडर है उसे ऐड करना है। वहाँ पे ओरिजिन में कोई भी आप जो डोमेन है वो डाल सकते हैं और अगर डोमेन डालते ही आपको यहाँ पे जो नियो है, नियो का अगर आपको सीक्रेट मिल रहा है तो आपको, या फिर आप मान लीजिए आपको ये दोनों रिस्पॉन्स हेडर्स मिल रहे हैं तो आप वहाँ पे बता सकते हैं कि ये cross origin resource sharing vulnerability से वल्नरेबल है ये सर्वर। तो आपको ये एक्सरसाइज अपने खुद से कंप्लीट करनी है cross origin resource sharing bwapp के अंदर। आप इस एक्सरसाइज को जरूर ट्राई कीजिएगा क्रैक करने के लिए। अगर आपसे हो रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कैसे ये किया, और अगर आपसे नहीं होता है तो भी आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि ये हमें नहीं, ये हमसे नहीं हो रहा है, आप हमें प्लीज़ इसे एक्सप्लॉइट करके दिखाइए, तो मैं आने वाले Videos में इसे आपको एक्सप्लॉइट करके भी दिखा दूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूं कि आप इस जो एक्सरसाइज है इसे परफॉर्म कीजिए और खुद से सीखिए कि कैसे cross origin resource sharing vulnerability find होती है। ठीक है, तो I hope दोस्तों कि आ, मैंने ये जो क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग आपको समझाया आपको समझ में आ गया होगा और आप इस आ, जो एक्सरसाइज है उसे भी ज़रूर ट्राई करेंगे। तो I hope कि आ, आप इसे ट्राई करेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। दोस्तों इसी के साथ आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी एक और नई वल्नरेबिलिटी के साथ। तो चलिए दोस्तों आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और आज के वीडियो में हम bwapp vulnerable web application की security misconfiguration कैटेगरी की एक और नई वल्नरेबिलिटी को प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारी जो वल्नरेबिलिटी है उसका नाम है denial of service large chunk size. ठीक है, डिनाइल ऑफ सर्विस यानी कि डॉस अटैक। I hope कि आप सबको पता ही होगा। अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं कि डिनाइल ऑफ सर्विस एक ऐसा अटैक होता है जिसमें कि जो अटैकर है वो web application के ऊपर जो भी अटैक करता है वो इतना ज़्यादा, यानी कि उस अटैक का साइज, यानी कि मान लीजिए जो अटैकर है वो web application के ऊपर इतने ह्यूज अमाउंट में, इतने बड़े अमाउंट में रिक्वेस्ट एक साथ भेज देता है कि जो टारगेट वेब सर्वर है वो या तो अपनी सर्विसेज डाउन कर लेता है या यानी कि टारगेट सर्वर डाउन हो जाता है और जो लेजिटिमेट यूज़र्स हैं उनको वो सर्विस नहीं मिल पाती। वो जो लेजिटिमेट यूज़र्स हैं वो पर्टिकुलर वेब वेब web application को यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो इसे कहते हैं डिनाइल ऑफ सर्विस, यानी कि जो लेजिटिमेट यूज़र्स हैं वो इस किसी भी सर्विस का अगर इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि जो अटैकर है उसने उस वेबसाइट के ऊपर अटैक किया है, इसी वजह से लेजिटिमेट यूज़र उस वेबसाइट को या उस सर्विस को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो इसे कहते हैं denial of service DOS attack. ठीक है, तो अब लार्ज चंक साइज मतलब कि यहाँ पे ये होता है कि बहुत सारे अमाउंट में एक साथ बहुत सारा डेटा उस सर्वर के ऊपर भेजा जाएगा ताकि सर्वर उस डेटा को प्रोसेसिंग करने में थोड़ा सा टाइम कंज्यूम करे और जो टाइम उसे लगेगा उसकी वजह से जो डिनाइल ऑफ सर्विस होगा, यानी कि एक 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 ऐसी सिचुएशन होगी जिसमें कि वो जो सर्वर है वो किसी भी रिक्वेस्ट को रिस्पॉन्ड नहीं कर पाएगा, यानी कि जो यूजर्स है उसे वो वेबसाइट एक्सेस ही नहीं होगी, तो इसे कहते हैं डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक। तो चलिए अब हम इसे प्रैक्टिकली करके देखते हैं bwapp vulnerable web application के अंदर। तो ये देखिए मैंने bwapp vulnerable web application का यहाँ पे जो वेब सर्वर है यानी कि जो वर्चुअल मशीन है वो स्टार्ट करके रखा है। और अब हम चलते हैं काली लिनक्स के ऊपर। हमारा काली लिनक्स मशीन यहाँ पे स्टार्ट है, उसमें लॉगिन कर लेते हैं DEVANG। तो ये देखिए यहाँ पे हमने काली लिनक्स स्टार्ट किया है और उसमें मैंने bwapp application ओपन भी करके रखी है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले लॉगिन कर लेते हैं बी और बग। तो ये देखिए मैंने लॉगिन कर लिया है। ये देखिए फिलहाल मुझे ये जो वेबसाइट है वो एक्सेस हो रही है। अब हम इस वेबसाइट के ऊपर यानी कि इसके जो सर्वर है उसके ऊपर denial of service attack perform करेंगे और देखेंगे कि फिर हमें ये जो वेबसाइट है वो एक्सेस हो रही है या नहीं हो रही है। तो ये आज की हमारी प्रैक्टिकल है। तो यहाँ पे देखिए denial of service large chunk हम सिलेक्ट करते हैं और हैक पे क्लिक करते हैं। ठीक है, तो जैसे ही हमने हैक पे क्लिक किया, ये देखिए यहाँ पे हम आ चुके हैं denial of service large chunk size के पेज के ऊपर। अब यहाँ पे हमें लिखा मिल रहा है कि the Nginx web server allowed remote attacker to cause a denial of service, यानी कि डॉस और to execute arbitrary code via a chunked transfer encoding request with large chunk size. ठीक है, तो यहाँ पे जो वेब सर्वर यूज हो रहा है वो एनजिनएक्स वेब सर्वर यूज हो रहा है और जो एनजिनएक्स वेब सर्वर है वो जो वो क्या करता है कि अटैकर जो होता है उसे एक बड़े अमाउंट में, एक बड़े चंक साइज के अंदर बहुत सारी रिक्वेस्ट भेजने की जो परमिशन है वो देता है या फिर अलाउ करता है उसे, और वो जो चंक्ड डेटा आएगा वो सारा जो ट्रांसफ़र होगा वो एनकोडिंग फॉर्म में ट्रांसफ़र होगा, जिसकी वजह से ये जो वेब सर्वर है वो उसे प्रोसेस नहीं कर पाएगा और एक सिचुएशन क्रिएट होगी जिसका नाम होगा डिनाइल ऑफ सर्विस। ठीक है, तो इसे कहते हैं हम डॉस अटैक। यहाँ पे हमें हिंट भी दिया गया है, हिंट दिया है launch the DOS attack script on port eight eight zero eight zero and eight four four three. ठीक है, इसमें से किसी भी पोर्ट पे हम जो है कि हमारा आ, आ, ये जो स्क्रिप्ट है उसको रन करके डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम इसे स्क्रिप्ट को डाउनलोड कर लेते हैं। डॉस अटैक स्क्रिप्ट है यहाँ पे, तो हमने स्क्रिप्ट पे क्लिक किया और ये देखिए पाइथन स्क्रिप्ट हमें मिल रही है। ठीक है, तो ओके करते हैं, सेव करते हैं इस फाइल को। ये देखिए हमारी nginx under underscore dos dot P Y file हमें मिल चुकी है, हमने डाउनलोड कर ली है। लेकिन इससे पहले हम क्या करते हैं कि nmap करके देखते हैं इस पोर्ट के ऊपर 8080 और 8443 के ऊपर कि हमें क्या मिलता है। ठीक है, तो चलिए उसके लिए हम सबसे पहले टर्मिनल पे आके कमांड टाइप करते हैं nmap हाइफन एस वी और हमारा जो आईपी एड्रेस है टारगेट सर्वर का वो 29.93 और उसके बाद हम यहाँ पे पोर्ट दे, दे देंगे 8080 कॉमा 8443। ठीक है, तो हमें इस पोर्ट पे क्या-क्या चल रहा है, कौन सी सर्विसेज रन हो रही है वो चेक करना है, ताकि हम पता लगा सके कि सब सच में एनजिनएक्स यूज हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये देखिए हमारा nmap स्टार्ट हो चुका है, देखते हैं क्या-क्या सर्विसेज आती है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, एक चीज़ बताना चाहूँगा कि ये जो पूरी चीज़ है यानी कि डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक है, वो आपको कभी भी किसी भी वेबसाइट के ऊपर नहीं करना चाहिए, किसी भी वेबसाइट के ऊपर denial of service attack launch नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही डेंजरस अटैक होता है और इसकी वजह से जो वेबसाइट है वो पूरी की पूरी डाउन हो सकती है और जो कंपनी है वो आ, आ, उनको बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। और अगर उन्हें पता चल जा, चल जाएगा कि उन्होंने लॉग मॉनिटरिंग या ऐसा कुछ कर रहे हैं वो, और अगर उन्हें पता चलता है कि आपने जो डॉस अटैक है वो किया है और उसकी वजह से उनकी वेबसाइट या सब कुछ डाउन हुआ है, तो वो लोग आपके ऊपर लीगल एक्शंस भी ले सकते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप कभी भी ये डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक किसी भी वेबसाइट के ऊपर परफॉर्म ना करें। ठीक है, ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं आपको सिखा रहा हूँ कि क्या होता है डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक, कैसे परफॉर्म करते हैं। आपको रियल टाइम में कभी भी इस अटैक को किसी भी वेबसाइट के ऊपर परफॉर्म नहीं करना है, चाहे आप bug bounty ethical hacking ही क्यों ना करते हो, लेकिन आपको ये अटैक कहीं पे भी परफॉर्म नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए ये देखिए हमारा एनमैप का रिजल्ट भी आ चुका है। यहाँ पे पोर्ट मिल रहे हैं हमें, ये देखिए 8080 हमारा पोर्ट ओपन है, सर्विस HTTP run हो रही है और यहाँ पे हमारा एनजिनएक्स सर्वर, ये देखिए एनजिनएक्स सर्वर रन हो रहा है 1.4.0 और 8443 पे भी SSL HTTPS service run हो रही है और ये भी हमारा एनजिनएक्स सर्वर रन कर रहा है 1.4.0, यानी कि ये जो हमारा एनजिनएक्स सर्वर है वो डॉस अटैक से वल्नरेबल है। तो चलिए अब हम इस अटैक को परफॉर्म करते हैं पाइथन स्क्रिप्ट जो हमने डाउनलोड की है उससे। मैं पहले आपको उस स्क्रिप्ट को दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये nginx underscore dos dot P Y करके हमारी पाइथन फाइल है डाउनलोड्स के अंदर। ठीक है, तो चलिए इसे बंद करते हैं और कमांड प्रॉम्प्ट पे जाते हैं। यहाँ पे हम टाइप करते हैं cd download, sorry downloads में जाएंगे, यहाँ पे ls करेंगे लिस्ट। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे हमारी कहाँ गई फाइल, ये देखिए यहाँ पे हमें फाइल दिख रही है nginx underscore dos dot P Y। तो इसे हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि एग्जीक्यूशन परमिशन देनी होगी, क्योंकि हमारे पास इस फाइल को एग्जीक्यूट करने के लिए एग्जीक्यूशन परमिशन नहीं है। तो वो देने के लिए हम क्या करेंगे, ch mode triple seven, ये एग्जीक्यूशन परमिशन देने के लिए हमें जो है वो डालना पड़ेगा ट्रिपल सेवन, और उसके बाद यहाँ पे हम engine engine x underscore dos dot P Y, ठीक है, तो एंटर करेंगे। ये देखिए हमारी परमिशन मिल चुकी है, एल एस करके देखते हैं। ये देखिए हमारी फाइल का कलर चेंज हो गया, यानी कि हमारी फाइल को एग्जीक्यूशन परमिशन मिल चुकी है। अब हम इसे एग्जीक्यूट करेंगे। एग्जीक्यूट करने के लिए सिंपल सा कमांड है, यहाँ पे पाइथन स्क्रिप्ट है तो हम इसे पाइथन में रन करेंगे, इसलिए पाइथन स्पेस एनजिनएक्स, ठीक है, nginx underscore dot dos dot P Y space करके हमारा टारगेट सर्वर का आईपी एड्रेस 192.168.29.93 और उसके बाद कोलन करके जिस पोर्ट पे हमें अटैक करना है 8080। ठीक है, तो ये हमारा सिंपल सा कमांड है। अब यहाँ पे क्या होगा कि फिलहाल देखिए हम इस अटैक को परफॉर्म करने से पहले देख लेते हैं कि ये देखिए हमें यहाँ पे इस वेबसाइट को हम एक्सेस कर पा रहे हैं, ये वेबसाइट हमें एक्सेसिबल है। ये देखिए जो पेज हम कर रहे हैं करंट सेटिंग हमने मीडियम की तो मीडियम हो चुकी है। जो पेज हम लोग सेट कर रहे हैं, जो चीज़ कर रहे हैं, वो हमें एक्सेसिबल है, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि ये जैसे ही हम एंटर दबाएंगे तो यहाँ पे ये स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होगी और ये इस स्क्रिप्ट की मदद से बहुत सारा large data, large chunk of data इस वेबसाइट पे जाएगा, यानी कि इस पे रिक्वेस्ट जाएगी और इतनी सारी रिक्वेस्ट जाएंगी कि जो एनजिनएक्स सर्वर है इसका वो इसे हैंडल नहीं कर पाएगा और उसका जो सर्विसेज है वो डाउन हो जाएगा। इसकी वजह से हम यहाँ पे इस वेबसाइट को एक्सेस नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं ये चीज़ होती है या नहीं होती है। तो यहाँ पे हम एंटर करते हैं, ये देखिए हमने एंटर कर लिया, ये देखिए यहाँ पे चालू हो चुका है। यहाँ पे ये देखिए डॉस पीओसी और ये सीवी है यहाँ पे 2003 13 2028। ये देखिए यहाँ पे अटैक होना स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए 66 में से इतने 14 15 चंक्स चले गए हैं। तो अब यहाँ पे देखिए हम वेबसाइट को एक्सेस करके देखते हैं कि ये वेबसाइट हमें एक्सेस होती है या नहीं होती है। ओके, अभी भी हो रही है, ठीक है। लो पे जाते हैं, लो पे भी हो गई है। तो अभी फ़िलहाल हमें ये वेबसाइट जो है वो एक्सेस हो रही है। तो हमारा अटैक यहाँ पे सक्सेसफुली परफॉर्म नहीं हो रहा है। तो चलिए दोस्तों फिर से एक और बार हम इस अटैक को परफॉर्म करके देखते हैं और देखते हैं कि ये होता है ये नहीं। तो ये मैंने एंटर प्रेस किया, ये देखिए यहाँ पे हमारा अटैक स्टार्ट हो चुका है। अब देखते हैं कि ये आ, हमें ये वेबसाइट एक्सेस करने मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो ओके, अभी भी हमें मिल रही है, ये वेबसाइट एक्सेस हो रही है। I guess मुझे यहाँ पे लग रहा है कि आ, जो हम अटैक कर रहे हैं वो अटैक तो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे हमारा जो टाइम है रिक्वेस्ट सेंड होने का जो टाइमिंग है वो ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे जो हमारी रिक्वेस्ट सेंड होने का टाइमिंग है वो ज़्यादा नहीं है और वो इतने ज़्यादा अमाउंट में जो फ्लड रिक्वेस्ट है वो जनरेट नहीं कर पा रही है। इसकी वजह से ये जो हमारा वेबसाइट है वो डाउन नहीं जा रहा है, हमारा सर्वर है वो जो डाउन नहीं जा रहा है और इसकी वजह से हमें ये सारी चीज़ें एक्सेस हो रही है। ये देखिए अब अब जाके ये हमारा जो साइट है वो डाउन हुआ है। ये देखिए यहाँ पे bwapp अभी भी लोड हो रहा है, यानी कि हमारा अटैक यहाँ पे सक्सेस सक्सेसफुल हो चुका है। ये देखिए हमारा पेज जो है वो प्रॉपर लोड अब हुआ है। तो एक थोड़े से टाइम के लिए डॉस अटैक हुआ लेकिन हमारी वेबसाइट के ऊपर हमें थोड़े से टाइम के लिए ये चीज़ एक्सेस करने नहीं मिली। थोड़े से टाइम के लिए हमारा जो पेज है था वो लोड हो रहा था, यानी कि हमारा जो डॉस अटैक है वो सक्सेसफुल हो चुका है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से ये देखिए यहाँ पे डॉस अटैक बंद हो, हो गया होगा, इसलिए हमें वापस से ये जो वेबसाइट है वो एक्सेस करने मिल गई। फिर से एक और बार ट्राई करके देखते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे अटैक स्टार्ट कर दिया है। ठीक है, थोड़ा वेट करते हैं, उसके बाद हम पेज को रीलोड करेंगे ताकि हमें पता चल सके कि ये प्रॉपर अटैक हुआ है या नहीं हुआ है।
ये देखिए दस ग्यारह रिक्वेस्ट जा चुकी है। अब हम रीलोड करके ट्राई करते हैं। तो ये देखिए अब अब हमारा जो पेज है वो ज़्यादा टाइम के लिए रीलोड हो रहा है। इसकी इसका मतलब ये है कि हमारा जो अटैक है वो सक्सेसफुल हो चुका है। थोड़ा स्लो हो रहा है बट सक्सेसफुल हो रहा है। थोड़े टाइम के लिए डिनाइल ऑफ सर्विस सिचुएशन हो रही है। तो इस तरीके से आप किसी भी वेबसाइट के ऊपर डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप कभी भी ये अटैक किसी भी वेबसाइट के ऊपर ना करें, चाहे आप उसके लिए bug bounty या ethical hacking क्यों ना कर रहे हो। ठीक है दोस्तों, आपको कभी भी ये अटैक किसी भी वेबसाइट के ऊपर परफॉर्म नहीं करना चाहिए। ये लेकिन दोस्तों आपको ये अटैक कभी भी किसी भी वेबसाइट के ऊपर परफॉर्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस अटैक होता है और ये जो अटैक होता है उससे जो टारगेट सर्वर है वो डाउन हो सकता है, उसके जो सर्विसेज है वो डाउन हो सकती है। ये सारी चीज़ें होने की वजह से आपको ये अटैक कभी भी परफॉर्म नहीं करना चाहिए। और यहाँ पे एंजिन एक्स जो वेब सर्वर है उसकी वल्नरेबिलिटी की वजह से यहाँ पे ये जो security misconfiguration हुआ है, यानी कि एंजिन एक्स को प्रॉपरली कॉन्फ़िगर्ड नहीं किया गया है, इसकी वजह से यहाँ पे ये जो वल्नरेबिलिटी है वो आ, मिली है हमें और इस इस वल्नरेबिलिटी की मदद से यहाँ पे हम डॉस अटैक परफॉर्म कर पाए हैं। ठीक है दोस्तों, तो I hope कि मैंने ये जो आपको डिनाइल ऑफ सर्विस vulnerability के बारे में समझाया वो आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई प्रैक्टिकल vulnerability के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। चलिए दोस्तों, आ चुका हूं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और आज के वीडियो में हम bwapp vulnerable web application के अंदर security misconfiguration की एक और नई vulnerability देखने वाले हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि आज के वीडियो में और पिछले वीडियो में हमने जो प्रैक्टिकल vulnerability सीखी थी जिसका नाम था denial of service DOS attack, ये मैं आपको डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि आप कभी भी इस अटैक को किसी भी वेबसाइट के ऊपर परफॉर्म ना करें। ये जो मैं आपको सिखा रहा हूँ ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए सिखा रहा हूँ। आपको कभी भी किसी भी वेबसाइट के ऊपर इन अटैक्स को परफॉर्म नहीं करना होता है। अगर आप करते हैं तो अपने रिस्क पर करेंगे और आप इस अटैक से कुछ लीगल एक्शंस में यानी कि कुछ कॉम्प्लिकेशंस में भी फंस सकते हैं। अगर किसी वेबसाइट ने आपके ऊपर लीगल एक्शन लिए तो आप फंस सकते हैं। तो कृपया करके आप ऐसे अटैक्स किसी भी वेबसाइट के ऊपर ना करें। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैंने अपना बी बॉक्स यहाँ पे स्टार्ट कर लिया है। ये मेरा बी बॉक्स रन हो रहा है और यहाँ पे मेरा काली लिनक्स रन हो रहा है जिसमें मैंने bwapp application खोल के रखी है। तो चलिए लॉगिन कर लेते हैं आज की ब-, vulnerability को सीखने के लिए। ये मैंने बी बग डाल दिया है और यहाँ पे हम लॉगिन हो चुके हैं। तो आज की जो हमारी vulnerability है वो security misconfiguration के अंदर हमारी vulnerability है slow H T T P DOS attack, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम slow H T T P DOS attack करने वाले हैं इस वेबसाइट के अंदर। तो यहाँ पे लिखा हुआ है denial of service slow H T T P DOS, the Apache web server is vulnerable to slow H T T P DOS attack, ठीक है। यहाँ पे अनलीश द बेस ऐसा करके हमें कुछ लिखा हुआ मिल रहा है। तो हमें बेसिकली यहाँ पे स्लो लॉरिस जो पाइथन स्क्रिप्ट है डॉस अटैक के लिए, बहुत ही फेमस पाइथन स्क्रिप्ट है ये, तो इसका हमें यूज़ करना है और इसका यूज़ करके हमें ये जो bwapp vulnerable web application है उसके ऊपर हमें इससे अटैक करना है और देखना है कि हमारा जो अटैक है वो सक्सेसफुली परफॉर्म होता है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी स्लो लॉरिस स्क्रिप्ट की। तो यहाँ पे मैं स्लो लॉरिस करके गिटहब से डाउनलोड करने के लिए इसे रख देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमने गूगल सर्च किया स्लो लॉरिस गिटहब और यहाँ पे सबसे पहली जो लिंक आएगी वहाँ पे हम जाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम स्लो लॉरिस गिटहब पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे स्क्रिप्ट के बारे में बताया गया है। Slow Loris is a basically H T T P denial of service attack that affect threaded server. It works like this, we start making lots of H T T P request, यानी कि इस स्क्रिप्ट से हम बहुत सारी H T T P request start करते हैं उस सर्वर के ऊपर। We send headers periodically every 15 second to keep the connection open. Uh, we never close the connection unless the server does so. If the server close the connection, we create a new one, keep doing the same thing. यानी कि इस स्क्रिप्ट से हम थोड़े थोड़े फिफ्टीन सेकेंड के अंतराल पे एच टी टी पी रिक्वेस्ट भेज, भेजते हैं और आ, जो कनेक्शन है सर्वर से वो कभी भी हम क्लोज नहीं करते हैं। और अगर सर्वर सामने से कनेक्शन क्लोज करता है तो भी हम कनेक्शन ओपन की रिक्वेस्ट भेजते रहते हैं, जिससे कि हमारा कनेक्शन कभी भी क्लोज नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस स्क्रिप्ट का यूज़ करेंगे। इस स्क्रिप्ट को मैंने हम यहाँ से जिप करके डाउनलोड करेंगे। मैंने इसे पहले से डाउनलोड करके रखा है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने डाउनलोड करके कैसे रखा है, कहाँ रखा है। तो हम जाएंगे सी डी डाउनलोड्स के अंदर, सॉरी डाउनलोड्स के अंदर जाएंगे, यहाँ पे एल एस करेंगे और यहाँ पे ये देखिए आपको slow loris master dot zip करके फोल्डर दिख रहा है। ये जिप फाइल है, तो हम इसे अनजिप करेंगे। पहले unzip space slow loris master dot zip, ठीक है। तो ओके, यहाँ पे अनजिप हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पे एल एस करेंगे तो हमें ये देखिए एक नया फोल्डर मिल चुका है स्लो लॉरिस मास्टर करके। तो चलिए अब हम इस फोल्डर के अंदर जाते हैं, C D space slow loris master, और इस फोल्डर के अंदर आके हम एल एस फिर से करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमें सारी फाइल्स दिख रही है, licence, manifest dot in, readme, setup dot P Y और स्लो लॉरिस डॉट पी वाई। हमें एक्चुअली में इस स्लो लॉरिस डॉट पी वाई को एग्जीक्यूट करना है हमारी इस वेबसाइट के ऊपर, ताकि हम इसे अटैक कर सके। ये जो हमारी बी बॉक्स की बी वेब वेब एप्लीकेशन है उसके ऊपर। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी हमारी ये जो बी वेब वेब एप्लीकेशन है वो ओपन हो रही है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे रिफ्रेश भी हो गई है। तो ये यहाँ पे हो रहा है ये चीज़। अब हम क्या करेंगे, अटैक करेंगे और फिर इसे एक्सेस करने का ट्राई करेंगे, देखते हैं होता है या नहीं। तो यहाँ पे हम कमांड लगाएंगे स्लो लॉरिस एप्लीकेशन को एग्जीक्यूट करने के लिए। वो कमांड है, यहाँ पे सबसे पहले हम हेल्प देखेंगे, क्या हेल्प हमें मिलती है, क्या क्या कमांड्स है इसके लिए। तो हम यहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे slow loris, slow loris dot P Y hyphen space करके हाइफन एच। तो यहाँ पे ये देखिए हमें हेल्प यहाँ पे मिल चुकी है, ठीक है। हेल्प यहाँ पे देखिए होस्ट हमें आ, किस होस्ट के ऊपर परफॉर्म करना है, host to perform the stress test, ठीक है। तो हम होस्ट करके देंगे, फिर हाइफन एच यानी कि हेल्प, हाइफन पी यानी कि पोर्ट, एस सोकेट, वर्बोस, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो चलिए अब हम जो हमारा आईपी है उसके ऊपर अटैक करते हैं। तो इसके लिए हम कमांड लगाएंगे dot slash slow loris dot P Y, sorry slow loris dot P Y space hyphen P, P यानी कि पोर्ट, जिस पोर्ट पे हमें अटैक करना है वो है 80, तो पोर्ट 80, और यहाँ पे हम वर्बोस सेट कर देंगे वी करके, ठीक है। और हमारा आईपी, टारगेट आईपी जो हमारा है 192.168.29.93, ठीक है। तो यहाँ पे हमने वर्बोस सेट कर दिया, पोर्ट सेट कर दिया और हमारा टारगेट जो है वो सेट कर दिया। अब जैसे ही एंटर करेंगे तो बहुत सारी रिक्वेस्ट इस वेबसाइट के ऊपर जाने लगेगी, ये जो हमारी बी वेब वेब एप्लीकेशन है उसके ऊपर, और हमें ये एक्सेस होना थोड़ी स्लो एक्सेस होगी, आ, शायद पूरा बंद भी हो सकता है एक्सेस होना। ये देखिए अभी जितना फास्ट लोड हो रहा है उतना फास्ट शायद लोड ना हो। तो चलिए अटैक करते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये देखिए अटैक्स होना शुरू हो चुका है। ये देखिए इतनी देर में 144 रिक्वेस्ट जा चुकी है, ठीक है। तो अब देखते हैं कि इसको हम एक्सेस कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। ये देखिए रिस्पॉन्स हमारा स्लो हो चुका है bwapp vulnerable web application से। ये देखिए ये पेज रीलोड ही नहीं हो रहा है, ठीक है। ये देखिए अभी तक यहाँ पे लोड हो रहा है पेज और हम रिफ्रेश नहीं कर पा रहे हैं, हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं। ये देखिए यहाँ से अगर हम मीडियम सिलेक्ट करते हैं तो ये देखिए सेट पे क्लिक करने के बावजूद हमें यहाँ पे जो हमारा करंट स्टेटस है वो मीडियम पे नहीं जा रहा है, क्योंकि रिस्पॉन्स बहुत स्लो हो गया है, क्योंकि यहाँ पे हमारा अटैक जो है वो स्टार्ट हो, हो चुका है। ये देखिए यहाँ पे क्रिएटिंग सॉकेट यानी कि इतनी सारी रिक्वेस्ट जा रही है, फिफ्टीन सेकेंड का स्लीप टाइम ले रही है, उसके बाद भी रिक्वेस्ट जा रही है। तो इसकी वजह से हमारा यहाँ पे अटैक परफॉर्म हो चुका है और हमें ये जो है वेबसाइट है पूरी एक्सेस नहीं हो रही है। तो यहाँ पे हमारा डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक जो है वो एक्चुअली में एग्जीक्यूट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से करते हैं किसी भी वेबसाइट के ऊपर स्ट्रेस टेस्टिंग या फिर डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक। हालांकि मैंने आपको पहले ही बताया जैसे कि कि आपको कभी भी किसी भी वेबसाइट के ऊपर स्ट्रेस टेस्टिंग या फिर denial of service attack perform नहीं करना है। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है और अगर आप करते हैं ऐसा कुछ तो वो आपकी खुद की जिम्मेदारी के ऊपर ये करेंगे और आ, मैं इसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ, ठीक है दोस्तों। और तो मेरा तो रिकमेंड यही है कि आपको कभी भी ऐसे टाइप्स के अटैक किसी भी वेबसाइट के ऊपर परफॉर्म नहीं करने होंगे, ठीक है। तो ये देखिए अभी भी हमारा पेज यहाँ पे लोड हो ही रहा है, हमें कुछ यहाँ पे मिल नहीं रहा है। अभी भी करंट सिक्योरिटी लेवल लो ही है, मीडियम पे सेट नहीं हुआ है ये हमारा, क्योंकि ये हमारा जो है वो अटैक चल रहा है इसलिए ये सब हो रहा है। तो अब हम इस अटैक को बंद करते हैं और फिर देखते हैं कि हमें ये वेबसाइट एक्सेस हो रही है या नहीं। तो ये देखिए मैंने स्टॉपिंग स्लो लॉरिस कर दिया, हमारा अटैक स्टॉप हो चुका है। अब देखते हैं तो ये देखिए तुरंत जैसे ही मैंने अटैक स्टॉप किया तुरंत यहाँ पे करंट सिक्योरिटी लेवल भी मीडियम हो गया और हमारा पेज भी लोड हो गया। फिर से एक और बार करके देखते हैं, ये देखिए यहाँ पे ये एक्चुअल में अभी और थोड़ा स्लो हो चुका है लोड होने में, ये देखिए, बट लोड हो गया है, ठीक है। हम यहाँ से अब सिक्योरिटी लेवल अगर चेंज करते हैं तो ये देखिए सिक्योरिटी लेवल जैसे ही मैंने सेट पे क्लिक किया तो यहाँ पे लोड होना स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही मैं सेट पे क्लिक करता हूँ ये देखिए करंट सिक्योरिटी लेवल लो तुरंत ही हो चुका है और हमारा पेज भी यहाँ पे लोड हो चुका है। तो इस तरीके से स्लो लॉरिस नाम की जो स्क्रिप्ट है, ठीक है, स्ट्रेस टेस्टिंग स्क्रिप्ट है या फिर आप बोल सकते हैं डॉस अटैक की जो स्क्रिप्ट है, उसे यूज करके आप वेबसाइट को स्ट्रेस टेस्ट कर सकते हैं या फिर उसके ऊपर डॉस अटैक कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आज मैंने ये जो प्रैक्टिकल सिखाया है वो आपको समझ में आ गया होगा। और डॉस अटैक क्या है वो तो मैंने आपको पिछले वीडियो में ही समझा दिया था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आई होप दोस्तों कि आज का वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही प्रैक्टिकल बेस्ड एक और नए टॉपिक के साथ।
चलिए दोस्तों, आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और आज की हमारी जो वल्नरेबिलिटी है जो हम सीखने वाले हैं वो है security misconfiguration कैटेगरी के अंदर cross site tracing XST vulnerability. ठीक है, तो ये bwapp के अंदर हमारा क्रॉस साइट ट्रेसिंग का पेज है। ठीक है, इसके अंदर हम आ, मतलब ढूंढेंगे कि ये हमें वल्नरेबिलिटी मिलती है या नहीं। लेकिन उससे पहले सबसे पहले हम जान लेते हैं कि क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability क्या होती है और ये vulnerability कैसे वर्क करती है। ठीक है, इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए, सबसे पहले मैंने इसके बारे में कुछ लिख के रखा है, मैं आपको समझा देता हूँ। कुछ इमेजेस भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ जिससे मैं आपको समझा देता हूँ। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग मेरे Videos देखते हैं लेकिन उस मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि ऐसे ही Videos मैं आपके लिए लाता रहूँ और आप ऐसे ही bug bounty ethical hacking सीखते रहें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं इससे पहले मिनिमाइज कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने लिख के रखा है कि क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability क्या होती है, XST vulnerability. तो यहाँ पे क्रॉस साइट ट्रेसिंग यानी XST का मतलब ये होता है कि XST attack involves use of cross site scripting vulnerability. ठीक है, तो ये जो क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability है वो आ, किससे यूज होती है, मतलब कि कौन सी एक vulnerability है जिसका यूज करके अब हम क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability कर सकते हैं या फाइंड कर सकते हैं, वो है cross site scripting vulnerability. XSS की मदद से हम XST vulnerability find कर सकते हैं। ठीक है, अब ये vulnerability क्यों होती है, क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability है वो क्यों होती है, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है it uses trace and track HTTP methods. किसी भी वेब सर्वर के ऊपर जब आ, उन्होंने ट्रेस या ट्रैक मेथड को अलाउ करके रखा होगा और वहां पे अगर हम XSS की मदद से यानी कि क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग vulnerability की मदद से आ, इस वहां पे हम cross site tracing vulnerability find कर सकते हैं, क्योंकि आ, उसे ट्रेस मेथड के अंदर हम फाइंड कर सकते हैं। अगर ट्रेस मेथड एनेबल है तो हम उसे फाइंड कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पे इसे कहा गया है XST cross site tracing vulnerability. ठीक है, तो ट्रेस एक मेथड होती है, HTTP method, जो कि यूज होती है हमारे रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स के अंदर जब हम मेथड का यूज करते हैं, जैसे कि गेट, पोस्ट, ये सारी मेथड होती है, वैसे ही ट्रेस और ट्रैक भी एक मेथड्स, दो मेथड अलग अलग होती है, जिससे कि ट्रेस मेथड का यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि क्या यूज है। ठीक है, तो ट्रेस मेथड का यूज यहाँ पे, trace method allows and client to see what is being received at the other end of the request chain, यानी कि एक रिक्वेस्ट चेन अगर चल रही है, ठीक है, तो रिक्वेस्ट के रिस्पॉन्स साइड में दूसरी साइड क्या चल रहा है, मतलब मतलब कि जो रिक्वेस्ट की चेन है, एक के बाद एक जो हम रिक्वेस्ट भेज रहे हैं उसके अंदर आ, क्या चल रहा है उसके उसको ट्रेस करने के लिए हम ट्रेस मेथड का यूज करते हैं हमारी रिक्वेस्ट के अंदर, ठीक है। या फिर जो भी सर्वर है वो उसे ट्रेस करने के लिए ट्रेस मेथड को एनेबल रखते हैं अपने वेब सर्वर के ऊपर जो भी सर्वर एडमिन है। अब यहाँ पे अगर कोई भी सर्वर के ऊपर ट्रेस मेथड या ट्रैक मेथड एनेबल है तो वो सर्वर XST vulnerability से वल्नरेबल हो सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि वो होगा ही, लेकिन ये हम कह सकते हैं कि हो सकता है। हमें इसे फाइंड करना होगा कि वो सर्वर इस वल्नरेबिलिटी से वल्नरेबल है या नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और मैं बताता हूं आपको कि ये वल्नरेबिलिटी वर्क कैसे करती है या फिर बैकग्राउंड में एक्चुअली में क्या होता है तो ये वल्नरेबिलिटी अराइज होती है। तो इसके लिए मैं आपको एक इमेज दिखाता हूँ, दो इमेज दिखाता हूँ बल्कि, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि कैसे ये जो वल्नरेबिलिटी है वो बैकएंड में वर्क करती है। तो सबसे पहली फिगर हम यहाँ पे देखते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमें एक अटैकर का मशीन दिया गया है। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में हमारा विक्टिम, विक्टिम यानी कि जो हमारा ब्राउजर है, ठीक है, जो हम कह सकते हैं कि क्लाइंट है, जो यूजर है वो ब्राउजर के अंदर अपना जो वेबसाइट है वो यूज कर रहा है। और यहाँ पे ये विक्टिम सर्वर यानी कि जो वेब सर्वर जिसे ये जो क्लाइंट है, विक्टिम है, वो यूज कर रहा है, जिसके ऊपर रिक्वेस्ट भेज रहा है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, जो अटैकर है वो एक मेलिशियस पेज विक्टिम को भेजेगा, जैसे कि आपको रिक्वेस्ट नंबर वन में दिख रहा है कि एक मेलिशियस पेज विक्टिम को भेजेगा और विक्टिम जैसे ही उस मेलिशियस पेज को एक्सेस करेगा, यानी कि उस लिंक पे क्लिक करेगा, उस मेलिशियस पेज को एक्सेस करेगा, वो सीधा रिक्वेस्ट जाएगा जो वल्नरेबल विक्टिम सर्वर है उसके ऊपर। ये देखिए जैसे ही क्लिक किया तो सेकंड रिक्वेस्ट में हमें दिख रहा है कि वो वल्नरेबल सर्वर के ऊपर रिक्वेस्ट गया है। अब जैसे ही वल्नरेबल सर्वर यानी कि विक्टिम सर्वर के ऊपर रिक्वेस्ट जाएगा, वो क्या करेगा कि रिसीव्ड बैड स्क्रिप्ट, ठीक है, वो यहाँ पे उस रिक्वेस्ट को एग्जीक्यूट करेगा और उसका रिस्पॉन्स देगा, और जो बैड स्क्रिप्ट है वो जो विक्टिम है उसके ब्राउजर के ऊपर रन हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ट्रेस मेथड एनेबल है और HTTP भी, HTTP only भी एनेबल है, उसकी वजह से यहाँ से क्या होगा कि जो कुकी डेटा और जो कुछ भी डेटा जो बैड स्क्रिप्ट के द्वारा विक्टिम सर्वर से जो विक्टिम है यानी कि क्लाइंट है उसके ब्राउजर के ऊपर आया है, वो सारा डेटा ट्रेस मेथड एनेबल होने की वजह से यहाँ पे अटैकर के पास चला जाएगा, जो कि हमें रिक्वेस्ट नंबर फोर में दिख रहा है, ठीक है, प्रोसेस नंबर जो फोर है उसमें दिख रहा है send valuable data to attacker, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसी पूरी प्रोसेस होती है। अगर ट्रेस और ट्रैक मेथड एनेबल है तो इस तरीके से पूरा एक अटैक सिनेरियो बनता है। सबसे पहले अटैकर जो है वो जो विक्टिम है उसे रिक्वेस्ट भेजता है या फिर कोई मेलिशियस लिंक भेजता है। अगर विक्टिम ने उसके ऊपर क्लिक किया तो वो सीधा रिक्वेस्ट जो वल्नरेबल सर्वर है उसके ऊपर जाएगा और वल्नरेबल सर्वर उस रिक्वेस्ट को एग्जीक्यूट करके उसका रिस्पॉन्स जो है वो विक्टिम के ऊपर भेजेगा और विक्टिम को जो रिस्पॉन्स मिलेगा उसमें ट्रेस मेथड एनेबल होने की वजह से जो भी कुकीज या वैल्यूएबल डेटा जो होगा वो सारा जो विक्टिम है उसके ब्राउजर के ऊपर रन होगा। और क्योंकि क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग यहाँ पे वल्नरेबिलिटी फाइंड की होगी अटैकर ने, वहाँ से वो सीधा डेटा जो है वैल्यूएबल डेटा वो अटैकर के पास चला जाएगा। ठीक है, तो ये एक अटैक सिनेरियो है। अब दोस्तों दूसरा सिनेरियो देखते हैं जहाँ पे कि आपको पता चल जाएगा कि अगर ट्रेस या ट्रैक मेथड डिसेबल हमने किया हुआ है तो क्या होता है। ठीक है, जिससे कि आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा कि ट्रेस मेथड और ट्रैक मेथड एनेबल होने से क्या हो सकता है और डिसेबल होने से क्या हो सकता है। तो ये देखिए, ये हमारा दूसरा इमेज है, यहाँ पे मैंने दिखाया है। ये देखिए, यहाँ पे सबसे पहले क्या होता है कि जो अटैकर है वो पहले की रिक्वेस्ट की तरह ही जो मेलिशियस पेज है वो विक्टिम को सेंड करेगा, यानी कि क्लाइंट को सेंड करेगा। अब यहाँ पे क्या होता है कि क्लाइंट जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करता है या फिर उस पेज को ओपन करता है तो यहाँ पे सीधा जो रिक्वेस्ट है वो सेकंड प्रोसेस में देखिए सीधा विक्टिम सर्वर के ऊपर जा रहा है। ठीक है, तो विक्टिम सर्वर के ऊपर तो पहुँच गया ये रिक्वेस्ट, बट जब तीसरे प्रोसेस के अंदर क्योंकि एकोइंग इंफॉर्मेशन नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेस मेथड जो है वो डिसेबल है, उसकी वजह से जो रिस्पॉन्स आएगा उसमें जो वैल्यूएबल डेटा होगा या फिर जो इंफॉर्मेशन होगी वो सारी विक्टिम के ब्राउजर के ऊपर आएगी ही नहीं, क्लाइंट के ब्राउजर के ऊपर आएगी ही नहीं। और क्योंकि क्लाइंट के ब्राउजर के ऊपर कोई भी डेटा नहीं आएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि फोर्थ फोर्थ स्टेप में जो अटैकर को सारा डेटा मिल रहा है वो मिलेगा ही नहीं। तो ट्रेस ट्रैक मेथड डिसेबल या एनेबल होने का ये फ़ायदा या नुकसान होता है। अगर डिसेबल होता है तो कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो सर्वर से क्लाइंट के ऊपर जाएगा ही नहीं, तो अगर अटैकर ने किसी क्लाइंट पे अटैक किया है तो वो वैल्यूएबल डेटा पा ही नहीं सकेगा उसके जो क्लाइंट है उसके ब्राउज़र के ऊपर से। और अगर ट्रेस और ट्रैक मेथड एनेबल है तो ये सारी प्रोसेस जो अटैकर है वो इजीली कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑलवेज रिकमेंडेड है कि आपको हमेशा जो आपके वेब सर्वर है उसके ऊपर ट्रेस और ट्रैक मेथड डिसेबल करके रखने चाहिए। अब दूसरे पर्सपेक्टिव से सोचते हैं, एक अटैकर की तरह सोचते हैं कि हम अगर अटैकर हैं, यानी कि हम अगर bug bounty ethical hacking करने बैठे हैं तो हमें कैसे सोचना है। ठीक है, हमें यहाँ पे ये सोचना है कि हमें एच टी टी पी मेथड किसी भी सर्वर के ऊपर किसी भी रिक्वेस्ट में एच टी टी पी मेथड जो है ट्रेस और ट्रैक, वो दोनों मेथड में से कोई भी एक मेथड हमें एनेबल मिल रही है या नहीं मिल रही है, और अगर मिल रही है तो हमें उसमें जो क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability है वो है या नहीं है उस सर्वर के ऊपर वो फाइंड करना है। ठीक है, तो अगर आप as a bug bounty hunter या एथिकल हैकर ये फाइंड कर लेते हैं कि ट्रेस और ट्रैक मेथड एनेबल है और जो वेब सर्वर है या फिर जो भी सर्वर है आप टेस्ट कर रहे हैं जिसे, वो अगर XST यानी कि क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability से वल्नरेबल है या नहीं है। अगर आप फाइंड कर लेते हैं तो उसे आप रिपोर्ट कर सकते हैं और आप बाउंटी भी पा सकते हैं। तो चलिए अब प्रैक्टिकली देखते हैं कि इस vulnerability को आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमने लॉगिन कर लिया है और हम यहाँ पे हैं क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability के पेज के ऊपर। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है the H T T P trace method is enable, यानी कि हमें यहाँ पे पता है कि H T T P trace method enable है। ठीक है, जब आप रियल टाइम bug bounty या ethical hacking करने जाएंगे तो आपको पता नहीं होगा कि जो ट्रेस या ट्रैक मेथड एनेबल है या नहीं। तो आपको सबसे पहले ये फाइंड करना होगा कि ट्रेस या ट्रैक मेथड एनेबल है या नहीं, और अगर आपको ट्रेस या ट्रैक मेथड एनेबल मिलती है तो आपको आगे जाके फाइंड करना है कि वहाँ पे क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability है या नहीं है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम स्टेप बाय स्टेप आज के वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले फाइंड करेंगे कि ट्रेस या ट्रैक मेथड एनेबल है या नहीं है, और उसके बाद क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability भी है या नहीं है वो हम फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दूसरा स्टेटमेंट लिखा हुआ है the web server is vulnerable to XST vulnerability. यहाँ पे हमें सब कुछ पहले से पता है, लेकिन जब आप रियल वर्ल्ड में जाते हैं तो आपको ऐसे कुछ पता नहीं होता है, तो आपको ये सब चीज़ें फाइंड करनी होगी। ठीक है, तो cookie stealing is possible using XST even if the HTTP only flag is set. देखो यहाँ पे हमें HTTP only flag अगर सेट है या नहीं है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपका जो टारगेट सर्वर है वो क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability से वल्नरेबल है तो आप इसे रिपोर्ट कर सकते हैं, चाहे HTTP flag enable हो यानी कि सेट हो या ना हो। ठीक है, तो यहाँ पे हमें हिंट भी दी गई है, try to steal the session cookie using XSS, modern browsers are not vulnerable. ठीक है, तो ये मॉडर्न ब्राउजर इसमें वल्नरेबल नहीं है, तो हम यहाँ पे सिर्फ इस vulnerability को फाइंड करेंगे। ठीक है, सबसे पहले फाइंड करेंगे कि ट्रेस मेथड या ट्रैक मेथड एनेबल है या नहीं, और उसके बाद फाइंड करेंगे कि ये vulnerability इस सर्वर के ऊपर है या नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यूज करने वाले हैं nmap टूल का। nmap की मदद से हम फाइंड करेंगे कि ट्रेस या ट्रैक मेथड इस सर्वर के ऊपर एनेबल है या नहीं है। तो चलिए फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं कमांड लिख देता हूँ nmap हाइफन एस वी। ठीक है, उसके बाद हम यहाँ पे स्क्रिप्ट डालेंगे। स्क्रिप्ट टैग यूज होता है, sorry script S C R I P T, script tag मैं आपको बता दूं यूज होता है कि nmap के अंदर जो स्क्रिप्ट्स दी गई है उनको यूज करने के लिए हम स्क्रिप्ट टैग यूज करते हैं, यानी कि हाइफन हाइफन स्क्रिप्ट करके एक टैग है वो यूज करते हैं। उसके बाद हमें जो स्क्रिप्ट यूज करनी है वो, तो हमें यहाँ पे मेथड्स कौन कौन सी एनेबल है सर्वर के ऊपर, ठीक है, वो फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए एक स्क्रिप्ट है, एनएससी स्क्रिप्ट है जिसका नाम है H T T P hyphen methods. ठीक है, तो ये एक स्क्रिप्ट है जिसका हम यूज करेंगे कौन कौन सी मेथड रन हो रही है सर्वर के ऊपर उसको फाइंड करने के लिए।
उसके बाद हम यहाँ पे सिंपली जो हमारा टारगेट सर्वर है उसका आईपी एड्रेस दे देंगे 192.168.29.93। ये हमारा सॉरी 93, ये हमारा टारगेट सर्वर है। ये देखिए यहाँ पे हमारा टारगेट सर्वर है। आप अपना टारगेट जो भी है वेबसाइट वो डाल सकते हैं या फिर उसका आईपी एड्रेस डाल सकते हैं और ऐसे एनमैप आप रन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा एनमैप का रिजल्ट आ चुका है और हमने यहाँ पे हमारा जो मेटास्प्लॉइट फ्रेमवर्क है उसे भी स्टार्ट कर लिया है। एक मिनट में आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मेटास्प्लॉइट भी हमारा स्टार्ट हो चुका है और ये यहाँ पे हमारा एनमैप का रिजल्ट भी आ चुका है। यहाँ पे मैंने एनमैप के कमांड में थोड़ा सा चेंजेस किया था। यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग डाल के एचटीटीपी मेथड स्क्रिप्ट डाला था और स्क्रिप्ट का आर्ग्यूमेंट भी मैंने डाला था HTTP method dot test all, क्योंकि मुझे ऑल मेथड्स जो भी रनिंग है वो टेस्ट करनी थी, इसलिए मैंने टेस्ट ऑल वाला जो आर्ग्यूमेंट था, ये तो स्क्रिप्ट का नाम ही है एचटीटीपी मेथड्स, यहाँ पे आर्ग्यूमेंट डाला था टेस्ट ऑल क्योंकि मुझे सारी मेथड्स को टेस्ट करना था और यहाँ पे मैंने अपना आईपी एड्रेस दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमें पोर्ट 80 ओपन मिल रहा है, यहाँ पे अपाचे सर्वर मिल रहा है और ये देखिए सपोर्टेड मेथड्स में हमें दिख रहा है get, head, post, option, trace, यानी कि हमें यहाँ पे ट्रेस मेथड एनेबल मिल रही है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि पोटेंशियली रिस्की मेथड ट्रेस, तो इससे ये, ये मतलब निकलता है कि ट्रेस मेथड जो है यहाँ पे एनेबल है और ट्रेस मेथड रिस्की हो सकती है एनेबल रखना किसी भी वेब सर्वर के ऊपर, ठीक है। और कुछ इंटरेस्टिंग रिजल्ट मिला है या नहीं देखते हैं। अपाचे वेब सर्वर यहाँ पे चल रहा है, देखिए 2.2.8, ठीक है। उबंटू हमारी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो चल रही है, ठीक है। और कुछ चल रहा है और कहीं पे ये देखिए 9080 पे कौन सी मेथड सपोर्टेड है, supported method option get, head and post, ठीक है। और कहीं पे हमें जी नहीं, तो यहाँ पे 80 पोर्ट पे हमें ट्रेस मेथड एनेबल मिल रही है। इसकी वजह से अब हम देखते हैं, ये हमने इंफॉर्मेशन गैदरिंग कर ली कि हमें 80 नंबर के पोर्ट के ऊपर जो ट्रेस मेथड है वो एनेबल मिल रही है। अब हम ट्राई करते हैं इस वल्नरेबिलिटी को फाइंड करने का, जो कि आज की हमारी वल्नरेबिलिटी क्या थी, जिसका नाम था क्रॉस साइट ट्रेसिंग, ठीक है। एक्सएसटी वल्नरेबिलिटी जो है उसे फाइंड करने का ट्राई करते हैं। तो उसको फाइंड करने के लिए हम एक स्कैनर है उसका यूज करेंगे, जो कि मैंने आपको पहले बताया था, वो था निक्टो। निक्टो स्कैनर का यूज करेंगे और यहाँ पे हम सिंपली आईपी एड्रेस दे देंगे निक्टो कमांड डाल के 168.29.93 और एंटर कर देंगे। देखते हैं हमें निक्टो क्या रिजल्ट देता है, ठीक है। तो ये देखिए निक्टो ने यहाँ पे रिजल्ट दिया है। ओके, यहाँ पे कुछ एरर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें से कोई टैग यूज करने बोल रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए हम यहाँ पे होस्ट के लिए एच टैग यूज़ करेंगे। ये देखिए हाइपन होस्ट लिखा हुआ है हमारा टारगेट और होस्ट या फिर यूआरएल, तो उसके लिए हम एच टैग यूज़ करेंगे हाइफन एच करके, क्योंकि हमें होस्ट देना है तो हम हाइफन एच करके होस्ट देंगे और हमारा टारगेट सर्वर का आईपी एड्रेस। तो ये देखिए निक्टो ने स्कैन करना शुरू कर दिया है, हमें यहाँ पे सारा रिजल्ट दिखाई दे रहा है। ये देखिए सर्वर इसने फाइंड किया है, अपाचे उबंटू पे चल रहा है, ठीक है। उसके बाद यू सर्वर में leak I nodes via E tags header, ठीक है, ये सारी चीज़ें दे रहा है। X X S N protection is not defined, X content type option header is not set, ठीक है, ये सारी वल्नरेबिलिटीज हमें दिखा रहा है। ये देखिए, ठीक है, no C G I directory found, ठीक है, और कुछ क्या फाइंड कर रहा है, ये देखिए Apache two point two point is outdated, mod S S S appear to be outdated, open S S L appear to be outdated, ठीक है, P H P appear to be outdated, ये सारी चीज़ें। ये देखिए यहाँ पे हमें जो आज की वल्नरेबिलिटी फाइंड करनी है वो अलाउड एच टी टी पी मेथड्स में दिखा रहा है। सेम रिजल्ट जैसे कि हमने एनमैप में देखा था, गेट हेड पोस्ट ऑप्शन और ट्रेस, ट्रेस मेथड यहाँ पे भी दिखा रहा है। तो यहाँ पे ये देखिए O S V D B eight seven seven H T T P trace method is active suggesting the host is vulnerable to X S T. ये देखिए हमें जिस चीज को फाइंड करना था वो मिल चुकी है। क्रॉस साइट ट्रेसिंग vulnerability हमें यहाँ पे मिल चुकी है, एक्स एस टी vulnerability मिल चुकी है। ये सर्वर जो है वो एक्स एस टी vulnerability से वल्नरेबल है, ठीक है। तो ये यहाँ पे हमें ये एक्स एस टी vulnerability find हो चुकी है। ये हमने निक्टो टूल का यूज किया है इस वल्नरेबिलिटी को फाइंड करने के लिए। चलिए अब मैंने आपको बताया था कि हम इसको जो मेटास्प्लॉइट टूल है उससे भी, मेटास्प्लॉइट फ्रेमवर्क है उससे भी फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए मेटास्प्लॉइट मैंने स्टार्ट कर लिया है एमएसएफ कंसोल से। तो इसमें कैसे फाइंड करते हैं वो दिखाता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले हम सर्च करेंगे, ठीक है, S E A R C H search करेंगे। हमें क्या सर्च करना है कि H T T P trace method हमें सर्च करनी है, ठीक है। ट्रेस मेथड, ट्रेस मेथड से रिलेटेड हमें वल्नरेबिलिटी फाइंड करनी है, तो हम एच टी टी पी ट्रेस करके सर्च करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए सर्च कमांड हमारा, मैंने एच टी टी पी ट्रेस, तो उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें मेटास्प्लॉइट के अंदर होंगी, एक्सप्लॉइट होंगे, एक्स ऑक्सिलरीज होंगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे मिल जाएंगी। तो ये देखिए ये सारी चीज़ें मेटास्प्लॉइट ने फाइंड करके दी है। तो हमें सिर्फ स्कैन करना है कि जो हमारा H T T P trace method है वो एनेबल है या नहीं, और उससे एक्स एस टी vulnerability इस सर्वर पे है या नहीं, ये हमें फाइंड करना है। तो हम इसके लिए ये जो ऑक्सिलरी है, auxiliary scanner H T T P trace वाली ऑक्सिलरी यूज करेंगे। यहाँ पे देखिए नॉर्मल और यहाँ पे देखिए H T T P cross site tracing detection, यहाँ पे क्लियरली लिखा है कि हमें H T T P cross site tracing detect करके देगा। तो हम इसे यूज़ करेंगे। तो यूज़ करने के लिए हम सिंपल सी यूज़ कमांड यूज़ करेंगे और यहाँ पे जो सीरियल नंबर दिए गए हैं उसके हिसाब से हमें यहाँ पे वन नंबर सिलेक्ट करना है। तो यूज़ वन नंबर करके हम एंटर करेंगे तो ये देखिए हमारी ऑक्सिलरी यहाँ पे सेट हो चुकी है। अब ऑक्सिलरी के अंदर हम आ चुके हैं, तो उसके अंदर हमें क्या-क्या सेट करना है, कौन से कौन से ऑप्शंस हमें मिल सकते हैं वो देखना है। तो हम कमांड लगाएंगे शो ऑप्शंस करके और एंटर करेंगे। ये देखिए अब यहाँ पे हमें क्या-क्या ऑप्शंस मिल रहे हैं, प्रॉक्सीज मिल रही हैं। प्रॉक्सी अगर हमें सेट करनी है, प्रॉक्सी चेन सेट करनी है तो उसके लिए आर होस्ट यानी कि हमारा रिमोट होस्ट जो हमारा टारगेट सर्वर है वो आर पोर्ट 80, ठीक है, S S L false, threat threats कितने अ, भेजने हैं वो, और वर्चुअल होस्ट। तो हमें यहाँ पे आर होस्ट सेट करना है। ये देखिए हमारा आर होस्ट अभी सेट नहीं है, ठीक है। तो आर होस्ट सेट करना है, उसके लिए हम क्या कमांड यूज करेंगे, set R host. Set set करने के लिए कमांड है सेट, फिर क्या सेट करना है हमें, आर होस्ट, तो आर होस्ट और हमारा जो रिमोट सर्वर है उसका आईपी एड्रेस 192.168.29.93 और हम एंटर करेंगे तो ये देखिए आर होस्ट हमारा सेट हो चुका है। इसे एक बार कंफर्म करने के लिए यहाँ पे हम शो ऑप्शंस फिर से करते हैं। शो ऑप्शंस में ये देखिए अब हमारा आर होस्ट यहाँ पे सेट हो चुका है, ठीक है। तो सारी चीज़ें अब रेडी है, आर होस्ट सेट है, आर पोर्ट सेट है और हमारा जो ऑक्सिलरी है स्कैनर वो भी सेट है। तो हम तो अब हम इस ऑक्सिलरी को रन करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए सिंपल सा कमांड देंगे रन और एंटर कर देंगे। देखते हैं क्या रिजल्ट मिलता है। ये देखिए रन का रिजल्ट भी हमें तुरंत मिल चुका है। 192.168.29.93 80 is vulnerable to cross-site tracing vulnerability. Auxiliary module execution is completed. तो यहाँ पे हमें क्लियरली मिल रहा है कि क्रॉस साइट ट्रेसिंग वल्नरेबिलिटी से ये जो सर्वर है वो वल्नरेबल है। तो ये इस तरीके से आप cross site tracing vulnerability find कर सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको पहले समझा दिया है कि क्रॉस साइट ट्रेसिंग वल्नरेबिलिटी कैसे काम करती है। अगर ट्रेस और ट्रैक मेथड एनेबल है तो क्या चीज़ें बैकग्राउंड में होती है जिससे कि ये कोई भी सर्वर जो है वो क्रॉस साइट ट्रेसिंग वल्नरेबिलिटी से वल्नरेबल होता है, और आ, कैसे ट्रेस और ट्रैक मेथड डिसेबल होती है तो बैकग्राउंड में क्या वर्क होता है। तो आई होप दोस्तों कि मैंने आपको ये जो क्रॉस साइट ट्रेसिंग वल्नरेबिलिटी के बारे में आज समझाया वो आपको समझ में आ गया होगा, और कैसे हम इसे प्रैक्टिकली फाइंड कर सकते हैं तीन टूल से। एक तो एनमैप, दूसरा निक्टो और तीसरा है मेटास्प्लॉइट फ्रेमवर्क, ठीक है। तो इन तीन टूल से मैंने आपको इस वल्नरेबिलिटी को कैसे फाइंड आउट करते हैं वो भी दिखा दिया है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, ठीक है दोस्तों। तो मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में ऐसे ही एक और नए टॉपिक के साथ।